आज हम Levels movie का रिव्यू करने जा रहे हैं। ये एक action, science fiction and thriller movie है और फर्स्ट ऑफ नवंबर 2024 को कनाडा में रिलीज हुई। मूवी का डायरेक्टर और राइटर एडम स्टर्न है। मूवी के शुरू में दिखाया गया है कि जो एक बुक स्टोर का मालिक है, करीबी कैफे में कभी कभार कॉफी पीने चला जाता है और पुरसकून जिंदगी गुजारता है। एक दिन वो एक मिस्टीरियस और कैरिस्मेटिक वुमन से मिला और जल्द ही इसकी दुनिया का मरकज बन जाती है। उनकी फ्रेंडशिप कुछ ही अरसे में काफी डीप हो जाती है, जो के लिए ऐश उम्मीद की किरण होती है और वो ऐश के साथ काफी ज्यादा अटैच हो जाता है। इस मूवी में नियर फ्यूचर टेक्नोलॉजी यूज की गई है, जैसे कि घर में ऑटोमेटिक सिक्योरिटी सिस्टम इंस्टॉल किया गया है, जो कि पूरे घर को सिक्योर करता है और घर में कुछ भी गलत होने की सूरत में खुद ही पुलिस को इन्फॉर्म कर सकता है। इस मूवी में एक सीन के दौरान गान से फायर होता है तो ये सिस्टम जो से पूछता है कि आप ठीक हो या कि पुलिस को इन्फॉर्म कर दूं। सब ठीक चल रहा होता है और दोनों अपनी फेवरेट कॉफी प्लेस पे मिल रहे होते हैं कि एक आदमी उनकी मेज के करीब आता है। इससे पहले कि जो रिएक्ट करता, अजनबी बंदूक निकालता है और ऐश को गोली मार देता है। जो उस आदमी के पीछे भागता है, लेकिन वो करीबी स्ट्रीट में गायब हो जाता है। ये ट्रेजेडी जो को गम और जुर्म में दबोती है और वो कितने वीक्स अपने अपार्टमेंट में खुद को अलग थलग रखता है। ऐश को बचाने में नाकामी पर खुद को कसूरवार समझता है। वो अपने दर्द से बेचैन होता है और अपनी जिंदगी खत्म करने की कोशिश करता है, पर हर दफा उसकी खुद को नुकसान पहुंचाने की कोशिश नाकाम हो जाती है। इसकी बंदूक मिसफायर करती है और इसकी बिल्डिंग से छलांग लगाने की कोशिश भी बेकार साबित होती है। एक अनदेखी फोर्स थी जिसने उसको ये सब करने से बचाया और नेक्स्ट सीन में वो सोकर उठता है जैसे ये सब ख्वाब में हुआ है, लेकिन ये सब हकीकत में होता है। इस हंगामे के दरमियान जो को एक पुरसरार मैसेज मिलता है। ये ऐश की तरफ से होता है कि वो जिंदा है और ठीक है, पर वो इसकी डेथ और इनके रिलेशन के बारे में हकीकत को बेनकाब करना चाह रहा होता है। वो कंफ्यूज लेकिन मोटिवेटेड होते हुए इन राजू सी पर्दा उठाने की कोशिश करता है और एक चौंका देने वाली हकीकत तक पहुंचता है कि जैसा उसको लग रहा है वैसा कुछ नहीं है। जो को पता चलता है कि ऐश एक और दुनिया में जिंदा है, जिसे हंटर की कयादत में एक पावरफुल कॉरपोरेशन ने डिजाइन किया है। हंटर एक बेरहम सीईओ जो उनकी दुनिया में मौजूद नकली अफराद को एक डेटा पॉइंट्स की तरह देखता है और इनके समझ बूझ को बेकार कहता है। जो की तहकीक ने इसको एक हैकर से इंट्रोड्यूस कराया, जो इसकी इस मसनूई दुनिया की लेयर्स को नेविगेट करने में मदद करता है। एक साथ उनको पता चला कि ऐश ने अपनी मौत से पहले इस दुनिया की हकीकत का पता चला लिया था और इसका कत्ल को हंटर ने सच्चाई छुपाने के लिए किया। जो जैसे जैसे गहराई में जाता है, नकली दुनिया और हकीकत के दरमियान उलझ जाता है। इस डिफिकल्टी के बावजूद जो ऐश को हंटर की कैद से बचाने और हंटर की साजिशों को बेनकाब करने का इरादा करता है।
क्लाइमैक्स में जो को कॉरपोरेशन की हाईटेक फैसिलिटी का मुकाबला करते हुए देखा गया है। इसका सामना हंटर और इसके हैंडलर्स से होता है। हंटर उसको खत्म करने की कमांड देता है और कहता है I make you and I am going to unmake you but इस कमांड के बावजूद वो वापस नीचे आता है और बंदूक से हंटर पर फायर करता है। देन वो हैकर की मदद से हंटर के ऑफिस में चला जाता है। हैकर और हंटर आपस में बात करते हैं और हैकर हंटर को बताता है कि ये सब एक अच्छे मकसद के लिए था और आपने इसका गलत इस्तेमाल किया। हंटर जियो से बचने की कोशिश करता है, पा जो उसको गोली मार देता है और हंटर ऑफिस बिल्डिंग से नीचे गिर जाता है। जो ने हैकर और ऐश की मदद से Levels को खत्म करने और ऐश से मिलने तक का दोबारा सफर किया। ये मिशन अचीव करने के लिए उन्होंने पूरा सिस्टम दांव पर लगाया और बिलाखिर वो कामयाब रहे। मूवी के एंड पर जो ऐश और हैकर को मिलते हुए दिखाया गया है। Film level 2024 with mixed thoughts कुछ इस कंसेप्ट की तारीफ कर रहे हैं और कुछ प्रोडक्शन के क्वालिटी पर क्रिटिसाइज कर रहे हैं। नो डाउट इसमें एक नया कंसेप्ट और नियर फ्यूचर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हुआ है। So overall we give six out of ten if you are a science fiction lover. इस फिल्म का लव एंगल भी व्यूअर्स को शायद इतना इम्प्रेस ना कर सके। इस फिल्म की कास्ट में Cara Gee, Peter Mooney, Aaron Abrams, Jade Ma और David Hewlett शामिल है। ये था आज का review. Please like and subscribe to our channel for upcoming reviews.